नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं सुरेश मिचंदा और बात अब ग्वार की कर लेते हैं। चूंकि ग्वार की कीमतों में हमने नीचे में पांच हजार रुपए से ग्वार को फिर से संभलते हुए देखा। पिछले करीब दस दिनों के अंदर ग्वार की कीमतों में ढाई सौ से तीन सौ रुपए की बढ़त देखने को मिली। वायदा बाजार में एक बार फिर से ग्वार पांच हजार चार सौ रुपए के ऊपर जाते हुए कारोबार करते हुए दिखाई दिया। लेकिन आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन यानी कि सोमवार के दिन ग्वार की कीमतों में वायदा कारोबार में फिर से एक करेक्शन देखने को मिल रही है। हालांकि मार्केट टाइम्स टीवी पहले ही अपनी रिसर्च रिपोर्ट में बता चुका कि पाँच हजार दो सौ रुपये से पाँच हजार आठ सौ रुपये के बीच बाजार घूम सकता है, लेकिन मार्केट टाइम्स टीवी के पास जो पिछली रिपोर्ट आई थी उसमें मार्केट टाइम्स टीवी ने यह कहा था कि पाँच हजार रुपये के नीचे भी भाव लुढ़क सकते हैं। चूंकि एक्सपोर्ट की जो फिगर्स निकल करके हमारे पास में आई, उन एक्सपोर्ट्स ने एक बार बाजार के अंदर दबाव बनाने की कोशिश की है। मैं आपको एक्सपोर्ट के जो फिगर्स हैं दिसंबर तक के, वो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूं। साल 2022-23 का जो वित्त वर्ष था उसमें दिसंबर महीने में, यानी कि साल अगर हम 2022 दिसंबर की बात करें, तब उस महीने में दिसंबर 2022 में तीन लाख अट्ठाईस हजार चार सौ अस्सी मीट्रिक टन Guar gum का निर्यात हुआ था। और अकेले दिसंबर दिसंबर महीने की बात करूं 2022 की, तो चौंतीस हजार चार सौ उनचालीस मीट्रिक टन का दिसंबर महीने में निर्यात हुआ था। वहीं अगर बात मैं तेईस चौबीस की कर लूं दिसंबर महीने तक के, चूंकि अभी हमारे पास में आंकड़े आए हैं, तो तीन लाख आठ हजार छह सौ सतहत्तर मीट्रिक टन का निर्यात दिसंबर तक हुआ है, अप्रैल से लेकर दिसंबर तक 2023-24। अकेले दिसंबर महीने की अगर मैं बात कर लूं, जो 2023 दिसंबर को जो निर्यात हुआ है वो सत्ताईस हजार दो सौ बयासी मीट्रिक टन का हुआ है, जबकि 2022 दिसंबर में चौंतीस हजार चार सौ उनचालीस मीट्रिक टन था। करीब करीब सात हजार मीट्रिक टन के आसपास निर्यात कमजोर हुआ है। हाँ, अगर ये देखा जाए कि नवंबर के अंदर, इसी साल नवंबर में यानी कि 23 नवंबर में क्या था और 23 दिसंबर में क्या था, तो तकरीबन 2000 मीट्रिक टन के आसपास का इजाफा जरूर वहां पर दर्ज हुआ है। लेकिन ओवरऑल अगर मैं अप्रैल से लेकर के अभी तक के फिगर्स को काउंट कर लूं और पिछले साल के फिगर्स को काउंट कर लूं, तो हमारा एक्सपोर्ट पिछड़ा है, निर्यात में हम पिछड़े हैं। महीना दर महीना वाइज भी अगर हम कैलकुलेट कर लें तब भी, और अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कैलकुलेट किया जाए तब भी, अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर पे इसको कैलकुलेट किया जाता है तो करीब करीब बीस हजार मीट्रिक टन के आसपास हमारा निर्यात अभी कमजोर है और महीने रह गए हैं केवल मात्र तीन तीन महीनों के अंदर, यानी कि जनवरी, फरवरी और मार्च की ये जो फिगर्स आएंगी, इसमें क्या हम पिछले साल के एक्सपोर्ट को कंपीट कर पाएंगे? जबकि कोरोना के तुरंत बाद हमने बाजारों को खुलते हुए 2022 के अंदर देखा और उसके बाद हमने जो एक्सपोर्ट देखा वहां पर तीन लाख अट्ठाईस हजार चार सौ उन्यासी मीट्रिक टन। तो यहां पर समझने की बात यह है कि जब economy बड़ी रफ्तार के साथ दौड़ रही है, जब सारी चीजें बड़ी रफ्तार के साथ चल रही हैं, तो ऐसे में Guar gum का जो निर्यात है उसमें इस फिसलन को किस नजर से देखा जाए। डिमांड कमजोर है, इसमें कोई कोई दो राय नहीं है। हालांकि बहुत सारे कारोबारियों से और किसानों से बात हुई, उन्होंने कहा जी प्रोडक्शन भी तो कमजोर है, तो निर्यात तो हो ही रहा है, बिल्कुल निश्चित तौर के ऊपर निर्यात हो रहा है, लेकिन आपको यह भी समझना पड़ेगा अभी स्टॉक की अवेलेबिलिटी कितनी है, उसकी एग्जैक्ट फिगर्स इस समय पर हमारे पास में नहीं आ पा रही हैं। क्योंकि एक्सपोर्ट जो ट्रेडर्स हैं, उन ट्रेडर्स ने कहीं ना कहीं जो आ, आ, स्टॉक है उसको रिवील ही नहीं किया है, उसको बताया ही नहीं है, ये सामने ही नहीं आने दिया है कि उनके पास में स्टॉक कितना रखा है। अभी तो जो बैंक के जो इश्यूज चल रहे थे Guar gum इंडस्ट्रीज के साथ, वो यथावत चल रहे हैं, पिछले दस सालों से वो चल, चलते आ रहे हैं। और वो जो बैंकों के पास में स्टॉक जो इस समय पर पड़ा हुआ है उसकी भी एग्जैक्ट फिगर्स अभी आना बाकी है। तो ये सारा कुछ मिला करके अगर देखा जाए तो ओवरऑल जो इंडस्ट्री है ग्वार की, वो थोड़ा सा प्रेशर के अंदर है, इसमें कहीं कोई दोहराई नहीं है। बीच में दस दिन बाजार उठने की संभावनाएं थी, बाजार उठा भी, पांच हजार से पांच हजार चार सौ के आसपास जाते हुए नजर आया, लेकिन वहां पर जाते हुए उसकी फिर से सांस फूलने लगी, क्योंकि ट्रेडर्स ने ये कोशिश जरूर की बाजार को एक बार फिर से पुनः उठाने की, बट फंडामेंटल उनके साथ नहीं आए। फंडामेंटल्स के अंदर में एक कमजोरी देखने को मिली है, जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों पर अभी फिलहाल दबाव बाकी है। Market Times TV की रिसर्च अभी ये कहती है कि ठीक है, एक तेजी की जरूर उम्मीद जताई जा सकती है, लेकिन हाल फिलहाल के अंदर वो तेजी बनती हुई दिखाई नहीं दे रही जिसकी उम्मीद बाजार कर रहा है।